हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है डेली यूज इन्फॉर्मेशन। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो टाइटल से आपको देख के पता चल ही गया होगा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ GST की नई अपडेट आई है उसके लिए, और आ, और वो आपको GST के होम पेज पे मिल जाएगी। अगर आप चाहते हो कि मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ तो आप उसको वहाँ से भी देख सकते हो। तो देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ऐसी ही इन्फॉर्मेशन वीडियो मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम सबसे पहले हम यहाँ, यहाँ आ जाएंगे और जी और G S T dot G O V dot in को हम करेंगे एंटर, और यहाँ पे लिखा हुआ है न्यूज़ एंड अपडेट, ठीक है। तो mandatory Aadhaar card authentication of registration person, ये किस किस कंडीशन में है, मैं इसके ऊपर भी एक पहले एक मैंने वीडियो बनाई थी, आप चाहो तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से जाकर इसको वीडियो को देख सकते हैं। तो आपके लिए एक नया, आ, New Update है कि आधार कार्ड मैंडेटरी कर दिया है रजिस्ट्रेशन KYC कराना, ठीक है। वो किस किस कंडीशन में मैंडेटरी है, आपको कराना ही कराना है, उसके बिना ये आपका नहीं होगा। तो सबसे इस ये तीन पॉइंट दिए हुए हैं, ये देखिए ये तीन पॉइंट है। पहला है अगर आपका GST नंबर कैंसिल हो गया है और आप उसे रिवोक करवाना चाहते हो तो क्या कहते हैं उसमें आपको GST जो, जो भी ऑथराइज पर्सन है, जो प्रोपराइटर है, पार्टनरशिप फर्म है, तो पार्टनर का जो ऑथराइज किया होगा पार्टनरशिप फर्म ने वो, और कंपनी है तो जो भी डायरेक्टर या कोई ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव उसको आपने, आ, मतलब ऑथराइज किया है GST में, तो उसका कहते हैं यहाँ पे ऑथराइज वेरिफिकेशन कराना होगा। सेकंड नंबर है कि अगर आप अपने GST से रिफंड निकाल रहे हो आ, तो आपको आर एफ डी जीरो वन भरना होगा, rule eighty nine of GST rule two thousand seventeen, ठीक है। तो इसके, इस जब आप वो तभी निकाल पाओगे जब आपको क्या कहते हैं आधार कार्ड authentication होगा। और तीसरा और जो लास्ट है वह refund of IGST paid on goods export out of India under rules 96 of CGST rule 2017। मतलब IGST जो पेड है उस पर एक्सपोर्ट करना है तो उस केस में आप ये निकाल पाओगे। ये भी आप IGST जो पे कर रहे हो उसका क्लेम आप तभी ले पाओगे, वो आप रिफंड ले पाओगे। तो ये हैं सारे GST में अपना आधार authentication करना है, ठीक है। दो इसके लिए मैं एक डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, आप वहाँ पे जाके इसको डिटेल में देख सकते हो। ये तो एक जनरल इन्फॉर्मेशन की है, ठीक है। अब क्या कहते हैं इसमें एक और क्लेरिफिकेशन डाल दिया है कि if Aadhaar is not assign to the concern person of Aadhaar authentication as specified above, such person may under e KYC verification of finishing of the following, ठीक है। अगर किसी का KYC नहीं है, ये मतलब सॉरी किसी का आधार कार्ड नहीं है, आधार कार्ड उसने नहीं बनवाया है, तो वो क्या कहते हैं पहला आपको उस, उसको क्या कहते हैं अपना जो भी उसने आधार कार्ड बनवाने के लिए डाल दिया है तो उसको जो एनरोलमेंट आईडी मिली होगी उसको वो देना है।
और साथ में अपना बैंक पासबुक और फोटोग्राफ और voter ID and issue of the election commission of India और पा और passport of driving licence issue of the licence authority under of the motor vehicle act 1988 rule 19 के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये सब चीज़ आपको उनको देनी है और ये है ये आप दे सकते हो जब अगर आपका इनकेस आधार कार्ड नहीं है। और दूसरा है क्या कहते हैं, यहाँ आपको ये Aadhaar authentication of e K Y C verification before filing of the refund में भी complete of complete by navigation to dash dashboard my profile और authentication स्टेटस। आप वहाँ जाके यहाँ पे डैशबोर्ड पे और ये डैशबोर्ड यहाँ पे जाके आप इसको चेक कर सकते हैं। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी आप लोगों के लिए। आशा करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इनके साथ आपका कोई डाउट बनता है इस कंसर्न को लेके तो आप मेरे से कमेंट कर सकते हैं। अगर आप नए हैं चैनल पे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और क्या कहते हैं, अगर आपका फिर भी कोई डाउट बनता है तो आप मेरे को Instagram पे फॉलो कर लें, मैं वहाँ ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ और मैं वहाँ पे आपको ज़्यादा रिप्लाई कर दूँगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, टेक केयर।